नमस्कार साथियों, प्रधानमंत्री फसल bima yojana 2024 के अंदर जितने भी लाभार्थी इस योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से आवेदन कर रहे थे और कुछ राज्यों के अंदर यानी कि दोस्तों विशेष तौर पर झारखंड राज्य में यह योजना जो है 31 अगस्त तक जो है आवेदन करने की अंतिम तिथि रखी गई थी, जिसको लेकर भारत सरकार और झारखंड सरकार के संयुक्त दोस्तों प्रयासों के बाद इस योजना के तहत जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है उसे अब 15 सितंबर 2024 तक कर दिया गया है। जिससे क्या होंगे, जितने भी आ, किसान इस योजना के तहत अपने फसलों का बीमा करना चाहते थे लेकिन काफ़ी जो ऑनलाइन सेंटर है उसमें काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने के कारण वो आवेदन नहीं कर पा रहे थे, तो ऐसे सभी लाभुक को किसानों को अब इस योजना के तहत आवेदन करने में जो है आसानी होगी और सभी लाभुक किसान इस योजना के तहत आवेदन कर पाएंगे। इस योजना के अंतर्गत जो डेट एक्सटेंड की गई है उससे संबंधित जो ऑफिशियल लेटर है वो भी निकल कर आ चुका है। ऑफिशियल लेटर भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, उसमें क्या लिखे गए हैं उसके विषय में भी जानकारी दूंगा। तो चलिए साथियों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। साथियों, यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप भारत के किसी भी राज्य से संबंधित है और इस योजना के तहत आवेदन करना चाहते हैं लाभ प्राप्त करने के लिए, जो एक एकड़ के अंदर अगर आपकी फसल लगी हुई है और उसमें अगर आप उसका जो है प्रीमियम कराते हैं यानी कि इंश्योरेंस कराते हैं, बीमा कराते हैं, तो अगर उस पर किसी प्रकार का कोई भी क्षति होता है तो आपको लगभग लगभग अस्सी हज़ार रुपये तक जो है एक एकड़ फसल पर जो है आपको मिलेंगे, जिसको लेकर पूरी जानकारी लिखी गई है इस आर्टिकल के अंदर। इस आर्टिकल का लिंक मैं आप लोगों को जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूं। यहां पर जो घोषणा पत्र डाउनलोड करने की लिंक भी है, डायरेक्ट आवेदन करने की जो लिंक है वो भी यहाँ पर आप सभी को प्रोवाइड किया गया है। तो साथियों, ये जो लेटर है government of India, ministry of agriculture and farmer welfare department की तरफ से झारखंड गवर्नमेंट को लिखी गई है, जिसमें बताया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, the registrar cooperative societies government of Jharkhand, पशुपालन एंड सहकारिता भवन, हटिया, रांची, झारखंड। यहाँ पर सब्जेक्ट में लिखे गए हैं extension of a cut off date for the enrolment of farmers in state of Jharkhand for kharif 2024 session under Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana up to fifteen September 2024। यहाँ पर क्लियर बता दी गई है कि ये जो लेटर है वो लिखे गए हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत जो कट ऑफ डेट था 31 अगस्त तक, उसे बढ़ाकर जो है 15 सितंबर तक किए जाने को लेकर लेटर लिखे गए हैं, जिसमें पूरी जानकारी यहाँ पर बता दिए गए हैं। तो साथियों, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है जो भी लाभुक इस योजना के लिए आवेदन करना चाह रहे थे, लेकिन जो काफ़ी ज़्यादा भीड़ होने के कारण वो नहीं कर पा रहे थे, तो ऐसे सभी लाभुक अब आसानी से इस योजना के तहत जो है आवेदन कर पाएंगे और इस योजना का लाभ ले पाएंगे। हमारे चैनल पर जल्द ही एक ऑनलाइन आवेदन से संबंधित इस योजना के अंतर्गत जो है वीडियो आएगी, जिसमें मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरीके से आप मोबाइल के माध्यम से ही इस योजना के लिए जो है आवेदन कर सकते हैं। तो साथियों, हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दे। धन्यवाद।